नमस्कार दोस्तों, मैं सरोज पांडे। बाबा बागेश्वर के साथ बॉलीवुड और भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री भी दिखने लगी है। मुझे लगता था कि बाबा बागेश्वर के सामने कभी Sonu Sood भी जाएंगे, ऐसे बड़े बड़े आर्टिस्ट अब वहाँ उनके पास जाने लगे हैं। मुझे आश्चर्य होता है। बहुत पहले मैंने एक वीडियो में एक फ़ोटो देखा था, जाह्नवी कपूर नमस्ते कर रही हैं बाबा बागेश्वर को। वो शुरुआत थी बॉलीवुड का बाबा के नज़दीक जाने का। अब देखने वाली बात यह है कि बाबा बागेश्वर 2023 से इतना ज़्यादा फेमस होने लगे हैं। 2022 से तो मेरे बच्चे उनको जानते हैं, लेकिन मैं 2023 से उनको जानता हूँ। मेरे बच्चे और पहले से भी जानते हैं। खैर, बाबा बागेश्वर को लेकर लगता था कि आधुनिक ज़माने के लोग और आधुनिक सोच वाले लोग बाबा बागेश्वर को नहीं मानेंगे, लेकिन धीरे धीरे ऐसा हुआ जब मैं स्वयं ही पटना के भीड़ में देखा कि पंद्रह लाख लोग वहाँ पहुँच चुके हैं। और अब पिछले सप्ताह यानी कल और परसों जब मैंने देखा कि Sonu Sood पहुँचे बाबा बागेश्वर के पास, Mumbai के हिंदुस्तानी भाऊ पहुँचे बाबा बागेश्वर के पास, जैकलिन फर्नांडिस पहुँची थी वहाँ पर, और इस तरह से बहुत सारे बड़े बड़े स्टार्स पहुँचे हैं जिनका मैंने एक लिस्ट बनाया था छोटा सा। अब देखिए कैसे कैसे लोग बाबा बागेश्वर के पास जा रहे हैं। मुझे आश्चर्य होता है। एक समय था जब ओशो के पास विनोद खन्ना ने जाना शुरू किया और भी बहुत सारे बॉलीवुड के लोग गए। उसी तरह से अब एक ऐसा समय आ गया है जब बाबा बागेश्वर के पास बॉलीवुड वाले भी जाना शुरू कर दिए। इससे क्या दिखाई पड़ रहा है? एक तो बाबा बागेश्वर के साथ चलना बहुत मुश्किल है, क्योंकि उनकी जो ये शर्त है कि अंडा मांस मछली नहीं खाना होगा, शराब नहीं पीना होगा, नहीं तो हमसे रिश्ता टूट जाएगा। तो मुझे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि न तो मैं मांस मछली अंडा खाता हूँ, न मैं शराब पीता हूँ, मेरे लिए तो आसान है। लेकिन जो लोग भी बाबा बागेश्वर के साथ एक होना चाहते हैं, उनसे दीक्षा लेना चाहते हैं, उनके साथ ही होना चाहते हैं, उन्हें ये नियम तो मानना पड़ेगा, मांस मछली अंडा और शराब से दूर रहना होगा। खैर, आज मैं कुछ और बात उठा रहा था। बात मेरी ये थी, सबसे पहले तो जब मैंने देखा आज तक पर जो इंटरव्यू था बाबा बागेश्वर का, उसी दिन इंटरव्यू था जाह्नवी कपूर का। जी हाँ, वो श्रीदेवी जो एक्ट्रेस थी उनकी बेटी। तो मैंने देखा, एक फ़ोटो देखा कि बाबा बागेश्वर के सामने जाह्नवी कपूर नमस्ते कर रही हैं। वहाँ से मुझे लगा कि बॉलीवुड का ये पहला स्टार है जो इनके नज़दीक गई। और भी मुझे सुनने में, मैंने देखा तो नहीं है, सुनने में आया था चंकी पांडे भी बहुत पहले बाबा बागेश्वर से मिल चुके हैं। उसके बाद मैंने धीरे धीरे देखा मनोज तिवारी तो खैर भोजपुरी के बहुत बड़े नायक हैं, सिंगर हैं और बीजेपी के इतने बड़े नेता हैं, वो तो लगभग उनके साथ ही रहते हैं। तो मनोज तिवारी जी वो भी उनके साथ हैं। अब साथ में देखिए भोजपुरी इंडस्ट्री से निरहुआ उनके साथ रहते हैं, रवि किशन, अभी खेसारी लाल को देखा इसी सप्ताह, तो तीन दिन पहले खेसारी लाल भी थे, आम्रपाली दुबे, अक्षरा सिंह, यानी भोजपुरी के बहुत सारे लोग, बहुत सारे कलाकार बाबा बागेश्वर के पास जाने लगे। यही शुरुआत है कि हमारा भारत अब अपना सनातन धर्म वाले रंग को फिर से अपना रहा है और अपनाना ही चाहिए। भारत का अपना रंग है, सनातन धर्म भारत का भारत का ही दूसरा नाम है सनातन देश। उसके अलावा मैंने देखा इधर, जब मैंने देखा Sonu Sood साउथ के जो इतने बड़े हीरो हैं और बॉलीवुड के भी हीरो हैं, Sonu Sood को मैंने देखा वो बिल्कुल बाबा बागेश्वर के चरणों में बैठे हुए हैं, नीचे बैठे हुए हैं और उनकी बात चल रही थी, तो मुझे अच्छा लगा। और जैकलिन फर्नांडिस जो एक हीरोइन है बॉलीवुड की, वो भी वहाँ थी और बाबा ने बड़ा अच्छा इंग्लिश में कहा उनको, I can not speak in English sister. और उस तरह से मैंने देखा एक और मशहूर है एलविश यादव, वो थे वहाँ पर, शहनाज गिल वहाँ थी। और आज के वीडियो में देखा हिंदुस्तानी भाऊ, हिंदुस्तानी भाऊ को मैं दो साल से देख रहा हूँ यूट्यूब पर, पसंद तो करता हूँ क्योंकि वो सनातन के लिए काम करते हैं और बाकी जो लोग उनको जानते हैं वो आप समझ गए होंगे। तो बाबा बागेश्वर ने उन्हें बहुत अपना अपनापन दिया, बहुत सारा प्यार दिया और उनसे कहा कि आज से तुम मेरे अपने हो। इतने सारे लोगों को देखकर मुझे अब यही लगता है, एक तरफ हमारा देश जब 22 जनवरी को अयोध्या में रामलला जी का प्राण प्रतिष्ठा हो रहा है, उससे पहले हजारों लाखों और करोड़ों लोग सनातन धर्म के साथ एक होने लगे हैं, होने ही चाहिए थे। बात बिगड़ गई थी 1950 के बाद से, जब देश हमारा आज़ाद हुआ सैंतालीस में, उसके बाद से धीरे धीरे भारत के लोग अंग्रेजी से प्रभावित होने लग गए थे और दूसरे धर्मों से भी प्रभावित होने लग गए थे। चलिए सब ठीक है, इसमें कुछ गलत नहीं है। आपको जो धर्म अच्छा लगे, जो सदगुरु अच्छे लगे, आपको जीसस अच्छे लगे, आपको मोहम्मद साहब अच्छे लगे, ये आपकी स्वतंत्रता है, आपका फ्रीडम है। लेकिन एक ऐसा दौर चल पड़ा जब लोगों ने फिर से सनातन धर्म को स्वीकार किया, स्वीकार ही नहीं किया बल्कि अपने आत्मा में धारण कर लिया है। ये जब बाबरी मस्जिद और राम मंदिर वाला जब ये किस्सा शुरू हुआ उन्नीस सौ छियासी से, 1986 से एक समय आया जब बहुत सारी पार्टियों ने, पॉलिटिकल पार्टी ने आगे बढ़ कर के काम किया इस अयोध्या में श्री राम मंदिर बनने का के विषय में जितने लोगों ने प्रयास किया, हमारे भूतपूर्व प्रधानमंत्री चंद्रशेखर जी के प्रयास, श्री राजीव गांधी जी के प्रयास, और भी जितने लोगों ने काम किया। और सबसे बड़ी बात की आज 14 जनवरी जिनका जन्मदिन है, श्री राम भद्राचार्य जी, आज उनके, उन्होंने 441 सबूत दिए थे सुप्रीम कोर्ट को कि वहाँ पर भगवान राम का मंदिर था या भगवान राम का वो जन्मस्थली है। 441 में से चार सौ सैंतीस सबूत को प्रमाणित किया गया। उन श्री राम भद्राचार्य जी का आज जन्मदिन है, 14 जनवरी। उनके जन्मदिन पर मैंने सुबह अपना एक वीडियो पोस्ट किया था, उन्हें अपने जन्मदिन पर कोटि कोटि प्रणाम किया था। आज जस्ट मेरी अगली वीडियो उनके विषय में है, श्री राम भद्राचार्य जी के विषय में है। अभी तो मैं ये कह रहा था कि श्री राम भद्राचार्य जी ने अपने एक वीडियो में कहा कि हाँ, मैं बाबा बागेश्वर का शिष्य हूँ, जो करना है कर लो। एक ऐसे व्यक्ति श्री राम भद्राचार्य जी जिन्हें हमारे भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब भी अपना गुरु मानते हैं, उन्हें श्री राम भद्राचार्य जी को गुरु मानते हैं नरेंद्र मोदी साहब, और श्री राम भद्राचार्य जी कहते हैं बाबा बागेश्वर मेरे गुरु हैं। एक सत्ताईस साल का लड़का आज इतना प्यार पा रहा। मैं ये नहीं कहूँगा कि मान सम्मान उन्हें मिल रहा, मान सम्मान तो फिर भी उतना डीप डाउन नहीं होता जितना गहरा होता है प्यार। बाबा बागेश्वर को इज्जत नहीं प्यार मिल रही है, और प्यार तो इज्जत से करोड़ गुना बड़ी चीज़ है। लोगों का प्यार, जनता का प्यार, इज्जत तो लोग सबकी करते हैं, पुलिस की, आर्मी की, अच्छे लोग की, बुरे लोग की, लेकिन प्यार, प्यार बहुत किस्मत से मिलता है। खैर, बाबा बागेश्वर को जितना प्यार इस समय मिल रहा है, मैं आप बहुत आश्चर्यचकित हूँ। कल मैंने ऐसे ऐसे अजीब अजीब वीडियो भी देख लिए इंस्टाग्राम पर, इसमें लड़कियों ने अपना प्रेम प्रकट किया है बाबा बागेश्वर के प्रति। खैर, प्रेम करना किसी के बस में नहीं है, प्यार होता है तो होता है, इसमें हम क्या कर सकते हैं। बहुत सारी लड़कियां जो उन्हें गोपियां और कृष्ण जैसा प्रेम भी करती हैं, जरूर करेंगी, क्यों नहीं। जब मुझे ओशो से प्रेम है और बहुत सारे लोगों को भगवान राम से प्रेम है, हनुमान जी से प्रेम है, तो किसी को बाबा बागेश्वर से प्रेम हो तो ऐतराज़ क्या है। प्यार तो प्यार है, माता से हो, पिता से हो, शिक्षक से हो, बॉलीवुड के एक्टर से हो या बाबा बागेश्वर से हो। मेरे आज का कहने का मतलब यही था कि बाबा बागेश्वर को जिस तरह से पब्लिसिटी तो उन्हें आम जनता से मिल ही रही थी, देश के लाखों साधु सन्यासी, सनातनी सन्यासी का प्रेम उन्हें मिल ही रहा था। अब जाके बॉलीवुड और भोजपुरी इंडस्ट्री और वेस्ट में है, सॉरी साउथ के एक बहुत बड़े विलन है, नाम मुझे अभी याद नहीं है, वो भी पहुंचे थे बाबा बागेश्वर से मिलने के लिए और मिले। यानी कि अब दुनिया के सभी गणमान्य व्यक्ति बाबा बागेश्वर से मिल रहे हैं। इससे बाकी जनता को भी एक सहारा मिलता है कि जब इतने लोग जा रहे हैं तो ही मे बी राइट, हो सकता है वो सही हो। मैं इसमें यही कहना चाहता हूँ कि हर घर का बच्चा एक बार फिर से अपने आत्मा की शक्ति को पहचाने। आत्मा की शक्ति तो अपरंपार तो है ही, मन की शक्ति को पहले पहचानिए। आपका मन अगर इतना जल्दी जल्दी डर क्यों जाता है? मन इसलिए डरता है कि इस मन को अपने बचपन से धर्म की शिक्षा तो दी ही नहीं। कहते हैं बाबा बागेश्वर कि बच्चा सुबह उठे और प्रतिदिन सालों भर स्नान करे, कितनी सुंदर बात है। उसके बाद वो हनुमान चालीसा का पाठ करे या श्री रामचरितमानस का पाठ करे, धार्मिक ग्रंथों का पाठ करे, ब्रह्मचर्य धारण करे, धार्मिक मंदिरों में जाया करे और जो उनका संसारिक कार्य है, लौकिक कार्य है, वो करते रहे। यही संदेश है बाबा बागेश्वर का। आप जो हैं, आप जो करते हैं करते रहिए। आप टीचर है टीचर रहिए, दुकानदार है दुकानदार रहिए। आपके काम काज को नहीं बदलना है, बदलना है अपने मनस्थिति को कि हर व्यक्ति कम से कम एक बार, पांच बार, एक सौ आठ बार, जितनी बार हो सके हनुमान चालीसा का पाठ करे, जितनी बार हो सके श्री रामचरितमानस के चौपाई का पाठ करे। सामने कोई मंदिर दिखे और समय है तो मंदिर में जाया करे।
चंदन टीका लगाया करें, शिखा रखा करें। यानी कि सनातन धर्म के जितने भी, आज मैं उनके खड़ाऊ वाली बात से बहुत प्रभावित हूँ। पहले ही मैं जानता था, आज उन्होंने बहुत साफ साफ बताया। जब उनसे पूछा गया बाबा बागेश्वर से कि आप खड़ाऊ क्यों पहनते हैं, तो उन्होंने जो तीन कारण बताए थे। पहला कारण था कि खड़ाऊ में जो दो आपका टो में से जो अंगूठा है और उसके बाजू का जो उंगली है, इन दोनों को जोर से पकड़ना पड़ता है और कोई सपोर्ट खड़ाऊ में नहीं होता है, तो सारा जोर पड़ता है इन दो उंगलियों पर। जब हम चप्पल पहनते हैं तो उसमें और भी सपोर्ट रहता है, लेकिन खड़ाऊ पहनने पर सिर्फ अंगूठा और उसके बाजू की उंगली को पूरी ताकत लगानी पड़ती है, मेहनत करनी पड़ती है। जब इन दोनों का नस यहाँ दबता है तो पूरे शरीर में रक्त का संचार अच्छी तरह होता है। और जब रक्त का संचार अच्छी तरह होगा, फ्रॉम टो टू हेड, आपके पैर की उंगली से लेकर के सिर तक रक्त का संचार अगर अच्छी तरह हुआ तो आप में आपका स्वास्थ्य बेहतर होगा ही होगा। आपने देखा होगा पिछले एक साल से मैंने तो नहीं सुना कि बाबा बागेश्वर बीमार पड़े। जिस तरह से वो काम करते हैं प्रतिदिन 24 घंटा में 22 घंटा 20 घंटा काम करने वाला, आधा घंटा एक घंटा सोने वाले, मैंने नहीं सुना एक, एक साल में कि वो बीमार पड़ गए। उसका एक कारण ये भी है, उनका जो खड़ाऊ पहनते हैं। तो आज मैंने निश्चय किया, मेरे घर में दो जोड़ी खड़ाऊ है, टू पेयर्स मेरे पास है वुडन सैंडल। उस खड़ाऊ को आज मैं कुछ देर बाद निकालने वाला हूँ, उसको पहनूंगा उससे। दूसरी बात जो उन्होंने बताई थी कि इससे ब्रह्मचर्य धारण करने में उन्हें बहुत सहायता मिलती है, क्योंकि साधक हो या सिद्ध हो, जब पैर के दो उंगलियों को और उसके नसों को दबाया जाता है तो आपकी सारी ऊर्जा सहस्त्रार की तरफ जाती है, मूलाधार से सहस्त्रार की तरफ जाती है। इससे साधना में सहयोग मिलता है। ये दूसरी बात भी अच्छी थी। और तीसरी बात है कि जो लकड़ी की सैंडल है वो धरती से इंसुलेटर का काम करती है, यानी कि नॉन कंडक्टर है, बैड कंडक्टर है। तो आध्यात्मिक ऊर्जा के शरीर की सारी ऊर्जा धरती न खींच ले, इसके लिए खड़ाऊ पहना जाता है। तो बाबा बागेश्वर की ये बात मुझे अच्छी लगी, खड़ाऊ पहनने वाली बात। खैर, मैं अपनी बात के अंत में आपसे फिर से कह दूं, भारत के अगर मुझसे कहा जाए 140 करोड़ लोगों में से 40 करोड़ लोग तो जरूर होंगे अब जो बाबा बागेश्वर से प्रेम करते हैं। उसमें से 1 करोड़ आदमी तो सामने सामने ही है, फेसबुक पर है, यूट्यूब पर है, इंस्टाग्राम पर है, और भी बहुत सारे जितने भी सोशल मीडिया हैं उस पर अगर देखा जाए तो 1 करोड़ से अधिक आदमी तो यहाँ है और 40 गुना आदमी है जो अपनी प्रेम को व्यक्त नहीं कर पा रहे हैं। तो आज दुनिया में शायद 600-700 करोड़ में से 100 करोड़ आदमी होंगे जो बाबा बागेश्वर को मानते हैं और जानते हैं। खैर, मुझे समय देने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा बाबा बागेश्वर से बहुत ही गहरा प्रेम है। मेरे तरफ से बाबा बागेश्वर को बहुत बहुत प्रणाम और श्री राम भद्राचार्य जी को उनके जन्मदिन पर कोटि कोटि प्रणाम। मुझे समय देने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।